दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों I P L final दो हजार उन्नीस लथिंग मलिंगा ने आखिरी ओवर में पलटी बाजी, मुंबई रिकॉर्ड चौथी बार बनी विजेता। जी हां दोस्तों, मुंबई इंडियंस ने रविवार को राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में खेले गए फाइनल में अपनी जीत प्रतिद्वंदी चेन्नई सुपर किंग को आखिरी ओवर में बाजी पलटकर एक रन से हारा इंडियन प्रीमियर लीग के बारहवें संस्करण का खिताब अपने नाम कर लिया है। जी हां दोस्तों, चेन्नई के गेंदबाज ने मुंबई को बीस ओवर में आठ ओवर के नुकसान पर एक सौ उनचास रन का रोक दिया था। चेन्नई के लिए आखिरी ओवर तब तक सही जा रहा था, लेकिन शेन वाटसन अस्सी के रन पर उन्होंने खेला और बाजी पलट दी। आखिरी गेंद पर चेन्नई को जीत के लिए दो रन चाहिए। लथिंग मलिंगा ने इसी गेंद पर शार्दुल ठाकुर को पगबाध आउट करके मुंबई के खाते में चौथी I P L डाला। चेन्नई बीस ओवर में सात विकेट के नुकसान पर एक सौ अड़तालीस रन ही बना सकी। वाटसन ने उनसठ गेंदों पर आठ चौके और चार छक्के मारे। वाटसन को इस मैच में तीन जीवनदान भी मिले, लेकिन वह फिर भी चेन्नई को जिता नहीं सके। इसी के साथ मुंबई ने एक बार फिर से चेन्नई को फाइनल जिताने में रोक दिया। यह चौथी बार था तब चेन्नई और मुंबई फाइनल खेल रही थी और तीसरी बार मुंबई को जीत मिली है। एक सौ पचास रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी चेन्नई के तेज शुरुआत की लेकर के मुंबई ने तुरंत वापसी करते हुए परेशान किया। लगातार बड़े शॉट मार रहे फाफ डु प्लेस छब्बीस को कुणाल पांड्या ने क्विंटन डी कॉक के हाथों स्पिन कराया, वह तैंतीस के कुल स्कोर पर आउट हुए। वाटसन और सुरेश रैना जो आठ रन बना सके, टीम का स्कोर सत्तर तक पहुंचाया, लेकिन सुरेश रैना इसी स्कोर पर आउट हो गए। इसके बाद अंतावी रायडू एक जसप्रीत बुमराह का शिकार बने और महेंद्र सिंह धोनी दो रन को इशारा किशन के डायरेक्ट हिट करके उन्हें आउट कर दिया। चेन्नई का स्कोर चार विकेट पर बेरासी रन था। यहां वाटसन ने एक छोर संभाल लेते हुए और उन्हें टिके रहे। उन्होंने सोलह और सत्रहवें ओवर में बीस बीस रन लेकर के चेन्नई के रेस में लगा दिया। आखिरी के पांच ओवर में कीरन पोलार्ड रहते हुए मुंबई सैंतालीस रन ही बना पाई और इस दौरान उनके तीन विकेट खो दिए। पोलार्ड ने आखिरी ओवर में आखिरी दो मैचों का दो चौके मारे और लेकिन इससे पहले भी इसी ओवर में डायनट ब्रोनो ने यह रोक दिया। पोलार्ड के पच्चीस गेंदों पर नाबाद इकतालीस रनों की पारी खेले, जिसमें से तीन चौके और तीन छक्के शामिल है। चेन्नई के दीपक चाहल ने तीन विकेट लिए और शार्दुल ठाकुर और इमरान ताहिर दो दो विकेट लेने में सफल हो गए। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि मुंबई का स्कोर पंद्रह ओवर के बाद पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ दो रन था और अब पर मुंबई के अंतिम आखिरी ओवर के विशेषज्ञ जोड़ी केरल पोलार्ड हार्दिक पांड्या दस ही थे।
यह जोड़ी कुछ खास नहीं पाई गई। रैना के अठारहवें ओवर की दूसरी गेंद पर हार्दिक का आसान सा कैच छोड़ दिया। उन्होंने एक जीवन दान दिया जिसका फायदा हार्दिक नहीं उठा सके और अगले ओवर में चाह कर भी वो शिकार बन सके। इसी ओवर में चाहर ने अपने भाई राहुल चाहर को भी खाता खोल के पवेलियन भेज दिया और मुंबई का स्कोर सात विकेट पर एक सौ चालीस रन ही। जी हां दोस्तों, I P L champion Mumbai Indians को मिलेंगे बीस करोड़, Csk को मिलेंगे इतने रुपए। जी हां दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग को I P L बारह के फाइनल में मात देकर के मुंबई इंडियंस ने चौथी बार I P L trophy पर कब्जा बनाया है। मुंबई इंडियंस ने I P L का चौथा खिताब जीत लिया है। I P L ने अपनी जीत की श्रेष्ठता साबित की है। इससे पहले मुंबई ने दो हज़ार तेरह, दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार सत्रह में खिताब जीत हासिल की थी। फाइनल में रोहित ने धुआंधार प्रदर्शन दिखाई कि क्यों उनकी टीम I P L इतिहास में सफलता टीमों में से एक है। इस खिताब के साथ ही मुंबई इंडियंस ने चेन्नई को पीछे छोड़ करके अपनी तीसरी बार यह खिताब जीत ली है। I P L के बारहवें संस्करण में फाइनल के बाद इनामों की बारिश हुई है। चैंपियन मुंबई इंडियंस को बीस करोड़ रुपए दिए राशि दी गई है। फाइनल में हारी चेन्नई सुपर किंग, जी हां दोस्तों, इसको बारह दशमलव पांच करोड़ रुपए की नगद राशि।
हाँ दोस्तों,
आपको बता दें कि आखिर प्राइज मनी क्या रहेगी जीतने वाले विजेताओं की। चेन्नई मुंबई इंडियंस को मिलेंगे बीस करोड़ रुपए का cheque. Runner up Chennai Mumbai king को मिलेगा बारह साढ़े बारह करोड़ रुपए का चेक। तीसरे नंबर पर रही दिल्ली कैपिटल को मिलेंगे आठ लाख पचहत्तर हजार करोड़ का चेक और चौथी सीजन पर रही हैदराबाद को मिलेगा आठ दशमलव सात पांच करोड़ रुपए का चेक। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारतीय उड़ानों के लिए हवाई क्षेत्र खोलने पर पंद्रह मई को विचार करेगा पाकिस्तान। जी हाँ दोस्तों, भारतीय उड़ानों के लिए अपना हवाई क्षेत्र फिर से खोलने के बारे में पाकिस्तान सरकार पंद्रह मई को इसकी समीक्षा करेगा। पाकिस्तान के नगर विमानन मंत्रालय के एक अधिकारी ने इसकी जानकारी दी है। हालांकि एक वरिष्ठ मंत्री ने कहा है कि भारत में चुनाव संपन्न होने तक यथास्थिति रहेगी। पाकिस्तान ने छब्बीस फरवरी को बालाकोट के आतंकी शिविर पर भारतीय वायुसेना के हमले के बाद अपना हवाई क्षेत्र पूरी तरीके से बंद कर दिया था। बाद में उसने सत्ताईस मार्च को हवाई क्षेत्र फिर से खोल दिया, पर नई दिल्ली, बैंकॉक और कुआलालंपुर की उड़ानों के लिए रोक लगा दी गई। पाकिस्तान के नगर विमानन प्राधिकरण के प्रवक्ता जुम्बात बेग ने कहा है कि पाकिस्तान सरकार पंद्रह मई को यह निर्णय करेगी कि भारतीय उड़ानों के लिए हवाई क्षेत्र को खोले जाए या नहीं। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के करीबी मंत्री फवाद चौधरी ने नहीं लगाया है कि भारत में लोकतंत्र चुनाव संपन्न होने तक यथास्थिति में कोई बदलाव होने वाला है। भारत और पाकिस्तान ने छब्बीस फरवरी को दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ाने पर अपने हवाई क्षेत्र को एक दूसरे के लिए बंद कर दिया था। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री मोदी ने बताया आपातकाल के दौरान कांग्रेस ने कैसे दबाई थी किशोर कुमार की आवाज। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर दबाव की राजनीति करते हुए उन्होंने एक आरोप लगाया और आपातकाल की याद दिलाते हुए कहा कि खंडवा के सपूत किशोर कुमार के गानों का रेडियो में प्रसारण इसीलिए बंद कर दिया क्योंकि वह आपातकाल में दबाव में नहीं आए। मध्य प्रदेश के खंडवा के छैगांव माखन में भाजपा उम्मीदवार के समर्थन में एक सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने आपातकाल से लेकर के भोपाल गैस त्रासदी तक का जिक्र किया और कांग्रेस पर हमला बोला। उन्होंने बगैर नाम लिए सैम पित्रोदा के हुए हुआ तो हुआ बयान पर बार बार जिक्र किया। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा कि भोपाल में हजारों लोगों को जहरीले गैस के हमले पर किए गए हैं, कई पीड़ितों को बर्बाद कर दिया गया है। इस कांड के गुनहगार को सरकारी विमान से ले जाया गया। अगर उससे पूछोगे कि हजारों लोगों को मरवा दिया तो यही कहेंगे हुआ तो हुआ, लोग मरे तो मरे, इसके लिए तो उसको कोई याद नहीं करता है। उन्होंने आरोप लगाया कि दो हज़ार चौदह में इसके इसकी राजनीति की तुष्टिकरण के कारण आतंकवाद में हजारों लोगों की जान गई। आज ये कह रहे हैं कि हुआ तो हुआ। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों में हजारों लोग मारे गए हैं। इस घटना को लेकर के सैम पित्रोदा का बयान आया था, जिसमें से उन्होंने कहा था कि हुआ तो हुआ। बाद में हालांकि पित्रोदा ने अपने इस बयान पर माफी मांग ली थी। मोदी ने खंडवा के जन्मे गायक किशोर कुमार को याद करते हुए उन्होंने कहा है कि देश के मशहूर गायक किशोर कुमार का जब भी नाम आता है लोग खंडवा का जिक्र जरूर करते हैं। आपातकाल के दौरान वह दबाव में नहीं आए। आपातकाल के दौरान कांग्रेस ने देश को जेल खाना बना दिया, जिसको मंजूर नहीं था। बदले में रेडियो पर उनके गाने पर रोक लगा दी, तब टीवी नहीं था। अगर कांग्रेस के लोगों से किशोर कुमार के गाने पर रोक लगा दी जाने को लेकर के अब सवाल पूछेंगे तो जवाब मिलेगा हुआ तो हुआ। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भोपाल के कांग्रेस उम्मीदवार दिग्विजय सिंह पर बगैर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि जब पाकिस्तान के आतंकवादी हमले करते थे तो निर्दोषों को जेल में ठूस देते थे। हिंदू आतंकवाद का कुरकर गढ़ने के लिए हमारी महान परंपरा को बदनाम करने पर गंभीर षड्यंत्र, और यह भी सिर्फ वोट और वोट बैंक की राजनीति के लिए करते हैं। उसी पर जवाब में उनको मिल रहा था, चाहे जितने भी हवन करा दे, कितने भी जनेऊ दिखा ले, भगवा ड्रेस भी सिलवा ले, लेकिन भगवा पर आतंकवाद के जो दाग लगने की कोशिश की है, साजिश की है, उस पाप से कांग्रेस और महामिलावटी नहीं बच पाएंगे। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस की खोटी नीयत पर बताते हुए इस तरह की पार्टी को सतर्क रहने को कहा है। उन्होंने राज्य सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा कि किसानों का दस दिन में कर्ज माफ कराने का वादा किया था, यह ढाई सी एम है। प्रशासन को पता ही नहीं चलता है कि किसका आदेश मानना है। उद्योग के नाम पर तबादला उद्योग चल रहा है यहाँ पर। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस से चुनाव खत्म होने से पहले विपक्ष में दरार, ममता और मायावती मीटिंग से रह सकती हैं दूर। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के छठे चरण के लिए सात राज्यों की उनसठ सीटों पर वोटिंग हुई। अब आखिरी चरण के लिए नौ उन्नीस मई को चुनाव होने हैं, लेकिन चुनाव खत्म होने से पहले विपक्ष में के बीच दरार की खबर सामने आ रही है। पश्चिम बंगाल के C M Mamata Banerjee, B S P supremo Mayawati और एस पी प्रमुख अखिलेश यादव वोट खत्म होने से पहले दिल्ली में होने वाली मीटिंग को टाल सकते हैं। इस मीटिंग का नेतृत्व कांग्रेस द्वारा किया जाना था। सूत्रों का कहना है कि आंध्र प्रदेश के सी एम चंद्रबाबू नायडू बीते हफ्ते बंगाल गए थे और उन्होंने ममता बनर्जी से मुलाकात की थी, लेकिन जब उन्होंने मीटिंग के बारे में बात की तो ममता ने उनसे कहा कि अब तो तेईस मई को नतीजे आने के बाद ही यह मीटिंग होगी या नहीं। ममता की तरफ से अभी तक कोई नकारात्मक जवाब नहीं मिला है। सूत्रों का कहना है कि अगर विपक्ष के हक में फैसला आया तो प्रधानमंत्री पद के लिए एक बड़ा सवाल होगा।
अब तभी विपक्ष को हार के नेता से सतर्क के साथ इस सवाल को टाल दिया, लेकिन पीएम बनने की इच्छा मायावती और ममता दोनों के मन में है। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का नाम कई नेता पहले ही पीएम पद के लिए झुका चुके हैं, जिसमें से डीएमके प्रमुख स्टालिन भी शामिल है। मायावती और ममता बनर्जी कांग्रेस के साथ बहुत नजदीकी संबंधों को नजरअंदाज कर रही है, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर दोनों कांग्रेस के साथ गठबंधन में है। मायावती में तो कांग्रेस के प्रति अपने विपक्ष को छुपाया भी नहीं और यूपी में उनके गठबंधन से अलग हो गए। उन्होंने कई बार मध्य प्रदेश सरकार के कमलनाथ के हाथों खींची यह धमकी दी गई है। उन्होंने कहा है कि राजस्थान के अशोक गहलोत सरकार को अलवर गैंग रेप पर घेरा गया है। उन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में कांग्रेस, पुलिस और स्थानीय प्रशासन के खिलाफ कार्रवाई करे और उसे दंड दे। बीते हफ्ते मायावती ने अपने राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा को जाहिर करते हुए कहा था, उन्होंने कहा था कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो उन्हें पूरा विश्वास है कि अंबेडकर नगर से लोकसभा चुनाव लड़ना होगा। वहीं ममता बनर्जी भी राजनीतिक ही माहिर खिलाड़ी है। वह बीते तीस साल में ज्यादा समय से राजनीति में सक्रिय रही।